ई मोबिलिटी फ्यूचर है। मार्केट में कई नए ई व्हीकल्स आ गए हैं। भारत में ई मोबिलिटी की क्या, इसका क्या भविष्य है और देश ई व्हीकल्स को लेकर प्रगति के किस स्तर पर है, इसे लेकर DD News संवाददाता तापस भट्टाचार्य ने प्रधानमंत्री मोदी के principal scientific adviser professor Ajay Kumar Sood से विस्तार से बातचीत की।
सबसे पहले तो ये बताइए, जो एक नया आर एंड आप लोगों ने पेपर निकाला है आर एन डी और ई मोबिलिटी पे, इसके बारे में बताइए कि ये कितना महत्वपूर्ण है भारत के लिए।
How we can decrease our dependency on the imported technology और how we can see that India can be in a leading position in next five years.
इसमें जो आप चीज़ें हम लोग टेक्नोलॉजी की बात कर रहे हैं बार बार, वो टेक्नोलॉजी अभी कुछ जगहों पे है, कुछ जगहों पे उस पर काम की ज़रूरत है। तो क्या आपका ऑफिस यानी Principal Scientific Advisor का ऑफिस जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं उनको एक साथ लेके आ पाएगा?
बिल्कुल बिल्कुल, वही तो है। इस रोड मैप पे हमने वो टेक्नोलॉजीज, वो आर एन डी को आइडेंटिफाई किया है जो अभी टी आर एल टू और थ्री पे भी नहीं है। उनको हमें रिसर्च आर एन डी से लेकर टी आर एल एक से चार ले जाना है, फिर उसको आगे बढ़ा के पाँच छः सात जिसमें गवर्नमेंट फंडिंग चाहिए, और उसके बाद हमारे को बिजनेस के साथ मिलकर, इंडस्ट्रियल फंडिंग के साथ मिलकर आगे ले जाना है। So it's a whole chain of R and D effort.
अलग ग्राफीन को लेके देश कितना अग्रसर है, कहाँ पे इस वक्त हैं हम इस टेक्नोलॉजी को लेके?
देखिए, ग्राफीन जैसे आप जानते हैं कि एक या दो या पांच लेयर कार्बन को आप ग्राफीन कहते हैं। ये हमारा जो नैनो मिशन था डीएसटी का, उसमें इस पे फोकस था, पर उसको टेक्नोलॉजी पे फोकस अभी कम हुआ है। तो अभी एक स्टेज आ गई है कि हम high quality graphene like few layers of carbon layers को हम कैसे मास प्रोड्यूस करें और कैसे इसका रिप्रोड्यूसिबली प्रॉपर्टीज आएँ। जब वो आ जाएंगी तब आपका इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन होगा। कुछ रिसर्च ग्रुप्स में काफ़ी हाई मैच्योरिटी है और कुछ जैसे और भी हैं ओ एन जी सी या कुछ, उसमें उनके भी एफर्ट्स हैं। सी एस आई आर लैब में है, डी एस टी की लैब्स में है, इन कुछ यूनिवर्सिटी में हो रहा है। इन सबको मिला के हमें ये देखना है कि इसको हम कैसे टी आर एल पाँच से ऊपर ले जाएं। अभी कम है इससे और इसको हमें आगे बढ़ाना है।
तो ये कब तक ये टेक्नोलॉजी मैच्योर होने की उम्मीद है?
सी टी आर एल अगर आपका तीन चार पाँच आ जाता है, उसके बाद it's a different game and that is what we would need academia industry partnership along with national labs on this graphene mission.
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने की। ये थे प्रोफेसर सूद, जो Principal Scientific Advisor है कह रहे थे कि जिस तरीके से ई मोबिलिटी है वो फ्यूचर है और Principal Scientific Advisor का जो ऑफिस है वो सारे स्टेक होल्डर्स के साथ इस पे काम कर रहा है। कैमरा पर्सन आनंद कुमार के साथ मैं तापस भट्टाचार्य, दूरदर्शन समाचार, दिल्ली।